तो सभी को जय हिंद। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज है हमारा संडे यानी कि रविवार है, तो और हमारा जून का महीना भी शुरू हो गया है। तो आज के दिन हमें क्या करना होता है, कल और आज यानी शनिवार और रविवार को हमें रिवीजन करना होता है। और आज संडे को एक खास चीज़ करना होता है कि हमें एक मॉक टेस्ट लगाना होता है। तो आप लोग मॉक टेस्ट लगा लेना लगा लेना एक कहीं से भी आपको लगाना होगा। मैंने लगा लिया है, मैंने रोजगार विद अंकित से लगाता हूँ। रोजगार विद अंकित को हर संडे को फ्री आता है, तो मैंने भी अपना मार्क ख़त्म कर लिया, ठीक है। तो अभी आठ बज के नौ मिनट हो रहे हैं सुबह के, तो मेरा भी मॉक टेस्ट ख़त्म हो गया है। तो इसमें हम बात करेंगे कि मेरा स्कोर कितना रहा, किस सब्जेक्ट में मुझे कितना टाइम लगा, किसमें मेरा कितना नंबर आया, और आज का लेवल कैसा था, आज का जो स्कोर है, जो कट ऑफ है वो कितना रहना चाहिए, बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो उससे पहले मैं बता दूं कि हम मैंने आपसे कहा था कि जीके को तैयार करने का सबसे अच्छा तरीका, अब तो हमारे पास आप लोगों को पता है कि एग्ज़ाम डेट कभी भी आ सकता है, कुछ भी हो सकता है, कभी भी एग्ज़ाम डेट आ सकता है। हो सकता है कि जून में ही हो जाए, हो सकता है जुलाई में हो जाए, ये कंफर्म नहीं है, लेकिन एग्ज़ाम बहुत जल्दी होगा। तो मैंने कहा था कि अब अगर जीके हमें तैयार करना है तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, मतलब जेल वार्डन से लेके यूपीएसआई से लेके, मतलब जीके के बारे में मैं एक छोटी सी वीडियो बनाऊंगा अच्छे से, उसके बारे में अच्छे से बात करेंगे कि जीके कैसे कवर करना है। उससे पहले आज आपको क्या करना है, तो मानसिक अभिरुचि की एक क्लास लेनी है। रवि तिवारी सर से अगर आपने क्लास नहीं ली है तो ले लीजिएगा। और क्या करना है, अगर आपके पास रोजगार विद अंकित की बुक है तो ठीक है, नहीं है तो मैंने उसको टेलीग्राम पे डाल रखा है, उस बुक का पूरा पीडीएफ बना के। तो उसको आपको जो क्लास आप लेंगे, आपको नोट्स नहीं बनाना, ठीक है, जो क्लास आप लेंगे उसी क्लास को जाके वहाँ पे रिवीजन कर लेना है। अस्सी पेज का पेज का पीडीएफ है। देखिए मानसिक अभिरुचि में क्या होता है कि क्वेश्चन बार बार सेम पूछा जाता है। अगर आपने मानसिक अभिरुचि एक बार कर लिया तो क्वेश्चन बार बार वही पूछा जाता है, बार बार उसी के आसपास क्वेश्चन पूछा जाता है, उसी टाइप के सिचुएशन दिए जाते हैं। जैसे कहा जाएगा कि कोई पुलिस गश्ती पे है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, तो इसमें सिचुएशन सेम सिचुएशन दिया जाता है। बहुत ज़्यादा टफ नहीं है मानसिक अभिरुचि, काफ़ी आसान है, मतलब बस आपको क्या करना है, काम करना होगा, ठीक है। तो मानसिक अभिरुचि की क्लास देख लीजिएगा और वहाँ से जाके रिवीजन कर लीजिएगा। ये काम आपको करना है, एक टॉपिक आज मानसिक अभिरुचि की करनी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपना जो भी चीज़ें हैं आप लोग रिवीजन कर लीजिएगा। और उसके बाद मैं पहले सबसे पहले बता दूं कि इस वीडियो में कि आप में से बहुत से ऐसे लोग होंगे जो पढ़ाई तो बहुत करते होंगे, लेकिन उनमें दो चीज़ की कमी होगी, एक तो प्रैक्टिस, एक तो रिवीजन। तो प्रैक्टिस और रिवीजन जरूर करिएगा। और एक चीज़ कि मॉक लगाने के बाद उसे एनालिसिस कैसे किया जाता है उसके बारे में थोड़ा सा बता दूं। मैंने कई बार बता रखा है, लेकिन फिर एक बार बताता हूँ कि देखिए ये मेरे पास दो कॉपी है। ये कॉपी मेरी जीके और हिंदी की है, इस पर मैं जीके और हिंदी लिखता हूँ और इस पर मैं मैथ और रीजनिंग लिखता हूँ। तो आपको भी ऐसे दो कॉपियाँ बनानी होगी।
कैसे क्या करना है, जैसे आप लोग यहाँ पे एक मैथ का सवाल देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक मैथ का सवाल है, कह रहा है कि छः रुपये की कोई चीज़ है जो छः रुपये में पाँच बेची जा रही है और वही चीज़ दस रुपये में, सॉरी ग्यारह रुपये में दस बेची जा रही है। ठीक है, ये मैथ का सवाल है। अगर आप लोगों ने इस टाइप का सवाल, ये आपको आज नहीं आया कोई दिक्कत नहीं है, आपसे नहीं लगा कोई बात नहीं है, लेकिन इसकी गारंटी आप ले सकते हैं कि भविष्य में अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ गया तो आपसे गलत नहीं होना चाहिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन को क्या करना है, अगर आप ये कोई, जैसे ये मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, आपको ये आ गया होगा, अच्छी बात है। तो कोई भी क्वेश्चन अगर आपको ना आए तो उसको क्या करना है, अपनी कॉपी में लिख लेना है, उसके सोल्यूशन को लिख लेना है, उसका <clears throat> जितने भी तरीके हैं उसको आपको लिख लेना है। अब क्या करना है कि उसको बार बार अच्छे से रिवीजन करना है। कहीं उसको सिर्फ सैटरडे या संडे एक बार भी रिवीजन कर लेंगे तो बहुत है, ताकि अगर भविष्य में कभी भी उस टाइप का क्वेश्चन अगर आ जाता है तो वो आपका गलत नहीं होना चाहिए। अगर आप इसकी गारंटी लेते हैं तो मैं गारंटी लेता हूँ कि आपका स्कोर कैसे नहीं बढ़ेगा और आपका जो भी सब्जेक्ट हो कैसे अच्छा नहीं होगा, कैसे नंबर नहीं आएगा। ये तरीका होता है। सेम चीज़ आपको जीके और हिंदी में करना है। ये लगभग कापी इसमें आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ भी पूरा हिंदी और जीके लिख रखा है पूरा। जब भी मैं मॉक test लगाता हूँ तो इसमें से आठ से दस क्वेश्चन मुझे उसमें फंसना ही फंसना है, चाहे जो भी हो जाए। आज जैसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की रचनाएं आई थी, इसमें फंसी थी वो वाली। एक आया था 1900 में, यानी भारत ने पहली बार ओलंपिक में कब खेला था, इसमें मैंने यहाँ पे लिख रखा है। यहाँ पे आपको वीडियो नहीं दिखेगा, नहीं तो मैं यहाँ पे दिखा सकता हूँ। मैंने यहाँ पे लिख रखा था कि भारत ने 1900 में ओलंपिक में कब हिस्सा लिया था। तो पहली बार भारत भारत ने 1900 में यहाँ पे हिस्सा लिया था, मैंने यहाँ पे लिख रखा है कि 1900, तो ये क्वेश्चन मेरा सही हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि एनालिसिस करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आपके पास दो कॉपी होनी चाहिए, या तो जितनी कॉपी आपको मन कर बना ले, एक में हिंदी और जीके लिख सकते हैं, एक में रीजनिंग और मैथ लिख सकते हैं। जो क्वेश्चन ना आए या जो क्वेश्चन आपको गलत हो जाए या जो क्वेश्चन में आपको कन्फ्यूजन हो, जब आप मॉक test लगा लेंगे तो उसके बाद आपको 150 के 150 क्वेश्चन अच्छे से देखने हैं, फिर दोबारा आपको 150 क्वेश्चन अपनी नज़र से गुजारने हैं। जो आपका सही है उसको भी देखना है, क्योंकि उसमें भी कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं, उसको जब सॉल्यूशन में देखेंगे तो कुछ ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो आपको नहीं आती होंगी, या जो आपको ये लगेगा कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, ये लिख लेना चाहिए। तो ये तरीका होता है एनालिसिस का। शायद और भी कोई तरीका होता होगा तो मुझे नहीं पता, मैं ऐसे ही एनालिसिस करता हूँ। सो test अगर आप लगाते हैं तो अगर आप एनालिसिस मत नहीं करते हैं तो भाई प्लीज़ प्लीज़ आज से ही test लगाना बंद कर दीजिए। एनालिसिस नहीं करेंगे तो नंबर नहीं बढ़ेगा, चाहे आप जो भी कर लो। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका जिनका मैथ बहुत ज़्यादा कमज़ोर था, वो सिर्फ test लगा के उसका एनालिसिस करते करते उनका test सही हो गया। क्योंकि जो मैथ होता है वो मैथ बार बार सेम टाइप पूछा जाता है, बार बार सेम ही टाइप पूछा जाता है। अब जैसे एक क्वेश्चन ये था ट्रेन वाला था, अगर आपका ये नहीं लगा या इस टाइप का क्वेश्चन आपसे नहीं हुआ तो ये ठीक है, नहीं लगा कोई दिक्कत नहीं, इस बार नहीं लगा ना कोई दिक्कत नहीं, आपको सीखने को तो मिला। ये क्वेश्चन अब आपको लिखना होगा और जब भी क्वेश्चन ये दोबारा पूछे तो ये क्वेश्चन आपका हो जाना चाहिए। ये तरीका होता है। बहुत से मैथ, बहुत से रीजनिंग मैंने ऐसे ही सॉल्व किया है। ये तरीका होता है ऐसे, जैसे इसके पहले जो मॉक test आया था उसमें मेरा एक कैलेंडर वाला था जो तीन दिन पहले और तीन दिन बाद, उससे पहले मेरा वो गलत हो गया था, लेकिन मैंने उसे अच्छे से एनालिसिस किया, इस कॉपी में मैंने उसे लिखा, तब समझ में आया कि ये कैसे लगता है। ठीक, ऐसे चीज़ें करनी होती हैं। तो ये हो गया अपना एनालिसिस का। और तो अब बात कर लेते हैं कि आज का मेरा स्कोर कितना रहा। तो आज का जो मेरा स्कोर है वो 300 में दो सौ तिरपन है। आज का मेरा जो स्कोर है वो 300 में दो सौ तिरपन है। इससे पहले जो मैंने मॉक लगाया था तो उसमें मेरा दो सौ बासठ था। तो अभी जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है मॉक RWA पे वो लगभग बढ़ रहे हैं। अब सत्तर से अस्सी हज़ार लड़के जो लोग मार रहे हैं, मॉक test लगा रहे हैं। अब धीरे धीरे लोग जागरूक हो रहे हैं क्योंकि उनको पता है कि एग्जाम डेट आने वाली है, तो अब अंदर से उनकी धड़कनें बढ़ रही हैं, तो अब लोग जाग रहे हैं, अब लोग पढ़ाई शुरू कर रहे हैं। तो अभी भी कोई अगर आप में से सोया है तो अभी भी सोना बंद कर दीजिए, मेहनत करिए, आठ से दस घंटे पढ़ाई करना है, नहीं तो कुछ नहीं होने वाला। उसके बाद अब बात कर लेते हैं कि मेरा कितना टाइम लगा। तो मुझे, मैं हर बार कहता हूँ कि मेरा आधे घंटे, कभी बीस मिनट, कभी पच्चीस मिनट, कभी मतलब हर बार मैं इतना टाइम बचा लेता हूँ। इस बार भी मेरा एक घंटे, केवल एक घंटे बीस मिनट ही लगे, यानी मेरा चालीस मिनट बच गया। एक घंटे बीस मिनट में मैंने पूरा का पूरा test सॉल्व कर लिया। अब आप में से कई सारे लोग ये कहेंगे कि ऐसा कैसे हो जाता है। भाई अगर आपका स्पीड हो, आपका कैलकुलेशन अच्छा हो, आपका मैथ रीजनिंग सब अच्छा हो तो हो जाएगा। रीजनिंग में कुछ था ही नहीं, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो एक जो सेकेंड में सॉल्व हो गए थे मुझसे। बहुत से क्वेश्चन ऐसे थे जो ये वाले थे, दर्पण वर्पण वाले, ये तो बस देख के लगाने वाले थे। बस कुछ ही क्वेश्चन थे जैसे सिटिंग अरेंजमेंट वाले थे, उनको बस सॉल्व करने में कुछ मिनट लगे, एक डेढ़ मिनट, बाकी सब तो आसानी थे। और एक वो पांच क्वेश्चन आता है जिसमें कंडीशन दे रखा था, उसमें टाइम लगता है। बाकी मानसिक अभिरुचि में भी टाइम नहीं लगता, बस आपको पढ़ना, आंसर देना होता है। तो ये सब चीज़ें हैं। तो आपको अगर आपको भी अपना टाइम, और वैसे भी कोई भी हो, आपको test दो घंटे में नहीं करना है, क्योंकि आपको गोला भी भरना होगा। जब मॉक test, जब ऑफलाइन आप पेपर देने जाएंगे तो उसमें पंद्रह से बीस मिनट तो गोला भरने में लग जाएगा। तो आपको कोशिश करना है कि test डेढ़ घंटे या एक घंटे चालीस मिनट में हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। पूरे के पूरे दो घंटे लेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं। तो अब बात कर लेते हैं कि मेरा किस में कितना स्कोर था। तो मेरा जीके में अट्ठाईस क्वेश्चन सही हुआ और इसमें मुझे ग्यारह मिनट लगा।
तो जीके हो या हिंदी, अगर आपके पंद्रह मिनट लगते हैं, दस से पंद्रह मिनट के बीच में आपको टाइम लेना है, अगर इससे ज़्यादा आपका टाइम लग रहा है तो दिक्कत वाली बात है। तो जीके में मेरा अट्ठाईस क्वेश्चन ग्यारह मिनट में हो गया, हिंदी मेरे बत्तीस सही हैं, चौदह मिनट में हो गया। हिंदी में चौदह मिनट क्यों लग गए और जीके में ग्यारह मिनट क्यों लगे? क्योंकि हिंदी में जो पैराग्राफ था वो बहुत खतरनाक था, तीन चार ऐसे ऐसे करके चार में दे रखा था, वो काफ़ी बड़ा था। फिर रीजनिंग में मेरे पचास क्वेश्चन सही हुए और मैंने पचास क्वेश्चन केवल पैंतीस मिनट में सॉल्व कर दिए। रीजनिंग में मेरे मुझे पैंतीस मिनट लगे और पचास क्वेश्चन सही हुए। उसके बाद मैं फिर कहता हूँ कि मैं जो Target देता हूँ उसमें कैलकुलेशन पे इतना जोर देने का क्या मकसद है? केवल और केवल ये टाइम बचाना। कैलकुलेशन ही आपका टाइम बचा सकता है। ये चीज़ें आपको दिखती नहीं हैं, ये काम करती हैं। जैसे ही वो ऐसी चीज़ें हैं, जैसे ये भावात्मक चीज़ें हैं, जैसे वो जो दिखती नहीं काम करती हैं। कैलकुलेशन करते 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 आपको लगेगा कि क्या चीज़ें कर रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। कैलकुलेशन बहुत साथ देता है। मैथ में मेरे बीस में बीस सही है, सत्रह मिनट लगा। बीस में बीस सही है, सत्रह मिनट लगा। तो आज का जो मैथ था, मैथ में कोई दम नहीं था, सिर्फ एक दो क्वेश्चन जैसे रेलगाड़ी वाला और कुछ ही क्वेश्चन था, बाकी कोई दम नहीं था मैथ में। मतलब आज का मैथ कह नहीं सकता कि आज तो सपने आराम से बारह तेरह पंद्रह तक गए होंगे। बार संडे को मैंने मॉक test लगाया था तो उसमें कहा था मैंने कि अगली बार हो सकता है मैं लाइव आके मॉक test लगाऊं। तो मैं सोच रहा था, जब मैं उठा था सुबह चार बजे तक मैं सोच रहा था कि आज लाइव लगाएंगे, लाइव करेंगे, लाइव करेंगे, लेकिन लाइव का करेंगे भी कैसे, तो लाइन कट गई, मौसम ख़राब हो गया सुबह सुबह, तो रूम में लाइट रहेगी नहीं, तो लाइव कर, करने से क्या फ़ायदा। और लाइव करने के लिए मुझे एक मोबाइल चाहिए और मेरे पास दो मोबाइल है, एक छोटी वाली है तो उसमें कुछ दिखता ही नहीं, और या तो मुझे पापा का दीदी का किसी की मोबाइल लेनी पड़ेगी, तो लाइव इसलिए नहीं मार पाया, लगा पाया, और ऊपर से लाइन भी नहीं थी क्योंकि आधी आ गई थी और मौसम थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था, तो इसीलिए मुझे ऑफलाइन ही लगाना पड़ा। लेकिन अगर आज मैंने लाइव लगाया होता तो काफ़ी मज़ा आया होता, लेकिन खैर उसको छोड़िए। तो अब बात कर लेते हैं कि आज का test कैसा था। तो आज का जो मॉक test था वो काफ़ी मतलब जीके खतरनाक था, हिंदी में बस गद्यांश खतरनाक था, और हिंदी में भी दो तीन क्वेश्चन ऐसे थे जो केवल कन्फ्यूजन वाले थे, लेकिन कठिन नहीं था। कठा गद्यांश थोड़ा सा बड़ा था, वो भी कठिन बहुत ज़्यादा नहीं था, बस बड़ा था, लेकिन जीके कठिन था आज का। और उसके बाद मैथ तो आज का आज का इजी था, रीजनिंग भी ठीक ठाक था। मतलब आज जो स्कोर करने लायक था वो 200 प्लस था, 200 प्लस करने लायक था। तो मैं हर बात एक चीज़ कहता हूँ कि जो आर डब्ल्यू का आप मॉक लगाते होंगे तो उसमें लिख के आता है कि क्लियर कट ऑफ, अगर ये आपका लिख रहा है तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। कोशिश करिएगा कि ये हमेशा लिख दे क्लियर कट ऑफ, अगर नहीं भी लिख रहा है तो कोई बात नहीं है, डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। इससे तो आपको मोटिवेशन मिलना चाहिए कि यार मुझे अभी और मेहनत करनी है। अभी हम क्या करेंगे, हर संडे को केवल सप्ताह में हमें मॉक लगाना है, अभी अभी मॉक शुरू नहीं करना है। कुछ लोग ये पूछ रहे थे कि क्या हम डेली मॉक लगा सकते हैं। अगर आपका सिलेबस है तो आप डेली मॉक लगा सकते हैं, या तो एक एक दिन का गैप दे के लगा सकते हैं। लेकिन जिनका सिलेबस कंप्लीट नहीं है वो पहले अपना सिलेबस पे ध्यान देना है। और हर संडे को एक मॉक लगाना है। मॉक लगाने से क्या फ़ायदा होता है, मैं बार बार बोलता हूँ मॉक लगाइए। मॉक लगाने से आपको ये पता चलेगा कि आपका लेवल कहाँ है, आपके जितने नंबर आएंगे उससे आपको मोटिवेशन मिलेगा कि मुझे और मेहनत करनी है, किस सब्जेक्ट में कितना मेहनत करना है ये पता चलेगा, और क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा रहे हैं ये पता चलेगा। और एक बात मैं बता दूं कि जो RWA का मॉक test है इसमें थोड़ा सा अजीब पूछा जाता है, क्योंकि अगर आप जो हमारा पेपर हुआ था UP Police का सत्रह अठारह को उसे अच्छे से एनालिसिस करेंगे तो इनका क्वेश्चन थोड़ा सा उससे हट के रहता है। रीजनिंग वीजनिंग तो ठीक है, लेकिन जीके उन, उनसे इनका मिलता नहीं है ज़्यादा, ठीक है। तो बस यही था हमारा आज का स्कोर। तो आज का आपका स्कोर कैसा रहा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने मॉक नहीं लगाया है तो मॉक लगा लीजिए और उसे अच्छे से एनालिसिस ज़रूर करिएगा, क्योंकि यही दो कापियाँ हैं जो आपको एग्जाम के लास्ट में काम करेंगी। आप केवल इन्हीं दोनों को रिवीजन करके चले जाएंगे तब भी आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। तो मैं बार बार क्यों कहता हूँ कि आप प्लीज़ मॉक को अच्छे से एनालिसिस करिए, कॉपी बनाइए, बिना कॉपी बनाए नहीं होने वाला। बाकी आपकी इच्छा, आपको बनाना है या नहीं बनाना है आपकी मर्जी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, सभी को जय हिंद।